हेलो गाइस, आप सबका स्वागत है आर्क सर्वाइवल के एपिसोड 4 में। और जिस जिसने भी सब्सक्राइब नहीं किया होगा वो अभी के अभी जाके सब्सक्राइब कर लो। और अब चलते हैं आप स्टोरेज बॉक्स की तरफ, जहाँ से हम लेंगे कुछ पत्थर और कुछ बेरीज, जिससे हम कार्बोनिमस को पकड़ेंगे, क्योंकि हमारे पास गुल्लर तो है, अब बस बचा है कुछ बेरीज, क्योंकि वो बेरीज खाता है, सब लोगों को पता ही होगा। और मुझे कमेंट में ये बताना कि फ्योमिया खाता क्या है, मुझे अभी तक नहीं पता कि फ्योमिया खाता क्या है, मैंने तो अभी तक उसे अनकॉन्शियस भी नहीं किया है, तो कमेंट में आप बता देना। तो अब हम चलते हैं कार्बोनिमस को पकड़ने के लिए, और उससे पहले हम इसका लेवल अपग्रेड कर लेते हैं पैरासौर का, जिसे हमने पिछले एपिसोड में पकड़ा था। और जिन जिसने भी पैरासौर का एपिसोड नहीं दिखा होगा वो जाके देख लेना। अब यहाँ से हम चलते हैं सीधा कार्बोनिमस के पास, और उससे पहले मुझे यहाँ पे डिलोफोसॉरस मिले, जिससे मैंने ट्रायंगल एरो से मारा उसे, और बस दो ही शॉट मारने पड़े, ज़्यादा मारना नहीं पड़ा क्योंकि इसका डैमेज बहुत होता है, तो आराम से मर भी जाता है। पर ये पहला वाला कुछ ज़्यादा लेवल का था, सेकंड वाले को मारने के लिए ज़्यादा समय तो नहीं लगा क्योंकि ये बस दो शॉट में ही ख़त्म हो गया। तो यहाँ पे इन दोनों को मारने के बाद मुझे कार्बोनिमस पानी में जाते हुए दिखा था, और मुझे अभी भी दिख रहा, तो मैं ये सोच रहा था कि इसे पानी में से अब निकालूं कैसे। और तभी मुझे एक ख्याल आया कि मैं इसके साथ पानी में जाऊंगा और इसे एक पिकैक्स मारूंगा और ये तभी बाहर निकल जाएगा, मुझे इतना पता था। और अब हम इसके नज़दीक तो आ चुके हैं, चलो इसे मारते हैं। और इसने मुझे एक मारा है, तो जैसे तैसे ये मेरे पीछे आ ही जाएगा। देखते हैं अब ज़मीन पे जाने के बाद क्या होता है। तो हम ज़मीन पे तो आ चुके हैं, ये कार्बोनिमस हमारे पीछे आ रहा है, तो हम इसे गुल्लर से मारते हैं। मुझे इसका नाम नहीं पता, तो मैं इसे गुल्लर ही बोलने वाला हूँ। जब नाम पता चल जाएगा, मतलब नाम मैंने पढ़ा था पर अभी मुझे याद नहीं है। तो देखते हैं इसे, इसकी लाइफ कितनी जाएगी। और मारते मारते तो मेरा पूरा गुल्लर ही हो चुका है, अब मुझे इसे बनाना पड़ेगा। हम इनको दोनों को मार देंगे, जिसको मैंने तभी मारा नहीं था, आप लोगों को पता होगा मैंने बताया था, ये तभी बाद में काम आ जाएगी। और हमें थोड़े फाइबर की ज़रूरत है, तो हम इसका फाइबर भी ले लेते हैं और हम बना लेंगे हमारा गुल्लर। तो हमारा गुल्लर बन चुका है, अब हम इसे मारेंगे। ये हमारे पीछे आ जाएगा क्योंकि इसके अंदर की जो आग बबूला है ये तो कभी मिटने नहीं वाली, तो ये हमारे पीछे ज़रूर आएगा।
और हाँ, एक बात, अगर आप किसी भी एनिमल को मारते हो तो वो मार खाने के बाद अगर पीछे पलट जा रहा हो तो समझ जाना कि ये मरने वाला है या फिर अनकॉन्शियस होने वाला है, तो आप उसके पीछे <laughs> जाके उसको पिकैक्स मार सकते हो। ऐसा मैं अभी करने वाला हूँ, मैंने बहुत बार ऐसा किया है। पर ऐसे पिकैक्स मारने से एक बात गलत होती है कि अनकॉन्शियस कभी कभार नहीं होता है और सीधा मर ही जाता है, तो थोड़ा ध्यान में भी रखना। तो हमने अभी तक इसे बहुत सारे पत्थर मारे हैं, तो अभी ये शायद पीछे पलट जाए और फिर मैं इसे पिकैक्स मारूं, क्योंकि ये बड़ा सा कछुआ है तो इसके ऊपर पिकैक्स का असर तो नहीं होगा, मतलब ये अनकॉन्शियस हो जाएगा क्योंकि मुझे पूरा यकीन है। तो ये पीछे जा रहा है, पानी में डूब रहा है। मुझे इसे पानी से रोकने के लिए मुझे इसके ऊपर पिकैक्स की बौछार करनी पड़ेगी। तो मैं मार रहा हूँ, मार रहा हूँ, इसकी लाइफ वैसे बहुत कम जा रही है। देखो इसका खून देखो कितना ज़्यादा निकल रहा है। तो ये अनकॉन्शियस हो गया। रुको एक सेकंड, मेरा बैग कहाँ गया? ठीक है, मैं बैग में से निकाल लेता हूँ बेरीज। तो ज़्यादा बेरीज नहीं है, 41 है। देखते हैं कितना खाएगा ये या फिर इससे और लगेगी। तो ऐसे रह रह के मुझे बहुत परेशानी, मतलब बोरिंग होने वाला है। तो मैं इसके लाइसोसॉरस इसका बच्चा जो कि है, मैं इसे मारने जाता हूँ। तो देखो, अगर आप किसी को ऐसा मारते हो, अगर उसकी प-, बच्चे के पति के साथ पत्नी भी हो तो बिल्कुल ऐसा करने की कोशिश मत करना, आप दोनों के बीच में फंस जाओगे और उसके बाद मर जाओगे, तो थोड़ा ध्यान में रखना। तो इसे ख़त्म होने के लिए बहुत समय लगने वाला है, तो मेरे पास जो कुछ भी है मैं इसे डाल देता हूँ। और इसके बाद बहुत समय लगने वाला है, मतलब एक रात गुजरने वाली है, तो 10 मिनट के बाद सीधा, क्योंकि बहुत समय लगने वाला है। तो यहाँ पे आर्क सर्वाइवल में बिल्कुल एक दिन बीत चुका है, देख सकते हो अभी अभी सवेरा हुआ है और ध्यान से कुछ दिख तो नहीं रहा है, वैसे तो ब्राइटनेस बढ़ा के देखना पड़ेगा। तो यहाँ पे मुझे एक डिलोफोसॉरस दिख रहा है, तो हम इसे गुल्लर से मारेंगे क्योंकि गुल्लर बहुत अच्छी चीज़ है, मतलब पत्थर है मेरे पास तो मैं इसे वेस्ट क्यों ना करूँ, पत्थर कहाँ से भी मिल जाएंगे। तो ये तो मर चुका है, चलो इसे फिनिश भी कर देते हैं। ये अभी कौन आया, देख, देखना पड़ेगा कि अभी ये कौन आया है। तो इससे घने कोहरे से बचने के लिए मुझे जंप मारना पड़ रहा है, मैं क्या बताऊँ। और ये आखिर कोहरा चले जा चुका है और ये देखो ये मुझे मारने आ रहा है। इसके लिए मैं गुल्लर का इस्तेमाल नहीं करूँगा क्योंकि गुल्लर का डैमेज थोड़ा कम है, इससे अच्छा तो मैं एरो से ही मार लूँ क्योंकि 2 शॉट में ये मर जाएगा। तो अब हम देखते हैं कि कार्बोनिमस कितना टाइम हुआ है।
तो 95% हुआ है, बहुत अच्छा है, मतलब जल्दी से हो जाएगा। तब तक हम ये डिलोफोसोरस को ख़त्म कर डालेंगे, इनका रोमेट और हाइट निकाल डालेंगे, कभी बाद में काम आ जाएगा मुझे। और देखो ये गुल्लर से मारा था इसलिए अनकॉन्शियस है, मैंने दूसरे को एरो से मारा था तो वो अनकॉन्शियस नहीं था, पूरा डेड था, पर ये अनकॉन्शियस था, आप समझ सकते हो। जो कि आप पत्थर मारते हो उससे अनकॉन्शियस होता है, और जो वुडन क्लब होता है उससे भी अनकॉन्शियस होता है, और अगर आप बुक्कियों से भी मारते हो तो अनकॉन्शियस होता है। तो चलो अब हम देखते हैं कि कितना हो चुका है। बस हो ही गया, मतलब पूरा हो गया है, कार्बोनिमस हमारा हो चुका है। अब कुछ, अब मैं क्या बताऊँ, अब चलो इसे लेके चलते हैं हमारे घर जहाँ पे हम रहते हैं। तो चलो चलते हैं। वैसे इस कार्बोनिमस की 33 लेवल है, तो इसका चलना थोड़ा फास्ट है दूसरे कार्बोनिमस से। मैंने बहुत कार्बोनिमस को देखा है जो कि बहुत धीरे चलता है, तो मैं इसे थोड़ा फास्ट कर देता हूँ। हमें वैसे तो घर ही जाना है, घर जाते जाते अब कौन बताते बैठेगा अभी। तो अब हम आ चुके हैं हमारे घर जहाँ पे मैं खड़ा हूँ, और यहाँ कार्बोनिमस आ रहा है मेरे पीछे पीछे, तो हम इसे यहाँ छाँव में रख देंगे। और देखो इसे छाँव में रखने में बहुत बड़ी मेहनत लगने वाली है, ये वहाँ पर ही रुक जाएगा, इसलिए मुझे पीछे पीछे घर के पीछे जाना पड़ेगा इसे वहाँ पे रखने के लिए। और मैं दबा देता हूँ स्टॉप बटन। तो अब मुझे इतना याद था कि मैंने इसके अंदर बेरीज छोड़ी थी, तो मैं इसे जल्दी से इसको खिला देता हूँ पूरी। तो अब इसका लेवल है 33 14 था, 1400 हेल्थ। अच्छा है, वो भी बहुत अच्छा है, मैं इसे कभी लड़ाई में इस्तेमाल कर सकता हूँ। तो मैं बचा कुचा सामान इसमें डाल देता हूँ। मुझे बचा कुचा सामान उठाने की बहुत बड़ी <laughs> आदत है, तो मैं क्या बताऊँ। और मैं जहाँ पर भी जाता हूँ कुछ ना कुछ उठा के लाता हूँ, मतलब मेरे पास जगह भी ना हो। मतलब आप ऊपर स्टोरेज बॉक्स में देख सकते हो पूरे 15 के 15 स्लॉट फुल है, तो भी मैं भरते ही जा रहा हूँ। क्या पागलपन है बोल सकते हो मुझे। तो मैं आखिरी बार आप सबको पैरोसौर और कार्बोनिमस बता देता हूँ। देख सकते हो ये भी मेरा घर जो कि बहुत बड़ा डिज़ाइनर है। तो इसके बाद एपिसोड 4 ख़त्म होने का समय हो चुका है, तो हम मिलते हैं। कहाँ पे गया इमोट बटन, ठीक है। अगर आपको एपिसोड 4 पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना और सब्सक्राइब कर देना। चलो मिलते हैं, बाय बाय।